नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल jyotish gyan में। मित्रों, बहुत ही साधारण सी बात है कि यदि थंबनेल देखकर आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो आपने भी कभी ना कभी पित्र दोष के बारे में कुछ ना कुछ अवश्य सुना होगा, या हो सकता है किसी ज्योतिषाचार्य ने आपकी कुंडली में ही पित्र दोष बताया हो। तो मैं आज आपसे यही निवेदन करना चाहूंगा कि पांच मिनट सिर्फ मेरे साथ बने रहिए। मैं आपसे वादा करता हूं पित्र दोष आपकी कुंडली से आज समाप्त होगा। अब आपके मन में एक प्रश्न अवश्य आएगा कि मैं ऐसा क्या करने जा रहा हूं कि आपकी कुंडली से पित्र दोष समाप्त हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, ऐसा कोई जादू नहीं करने जा रहा हूं, किंतु आज आपकी आंखें खोलने जा रहा हूं। सर्वप्रथम हम जानते हैं पित्र दोष है क्या। पितृ अर्थात हमारे पूर्वज जिनका स्वर्गवास हो चुका है, और दोष जिसे हम हिंदी भावार्थ करें तो श्राप। अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूंगा कि क्या ऐसा संभव है कि जिन माता पिता, जिन दादा दादी ने पाल पोसकर हमें बड़ा किया, खुद ना खाकर हमें खिलाया, खुद ना पहनकर हमें पहनाया, अपने भौतिक सुखों में कमी कर कर हमें श्रेष्ठ शिक्षा दी, वो लोग आज हमें श्राप दे रहे हैं? कितनी अजीब सी बात है। आजकल दो ही टॉपिक बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में बने हुए हैं। जब भी कोई व्यक्ति अपनी कुंडली लेकर किसी एस्ट्रोलॉजर या किसी पंडित जी के पास जाता है तो उसे दो ही चीजें बताई जाती है, या तो आपके ऊपर किसी ने कुछ करा दिया है या फिर आपकी कुंडली में पितृदोष बना हुआ है और इसकी शांति कराना आपके लिए अति आवश्यक है, अन्यथा आपके जीवन से परेशानियां समाप्त नहीं होगी। अब मेरी अगली बात सुनकर शायद आप अचंभित हो जाएं कि पितृदोष होता ही नहीं है। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना है, पितृदोष किसी भी ऑथेंटिक बुक, किसी भी शास्त्र के अंदर बताया ही नहीं गया है। पितृ ऋण, मातृ ऋण, ऋषि ऋण, इनके बारे में वर्णन किया गया है, किंतु पितृदोष का किसी भी ऑथेंटिक बुक के अंदर कोई भी वर्णन नहीं बताया गया है। तो फिर प्रश्न बनता है कि पितृदोष आया कहां से है? तो मैं आपको बता दूं, पितृदोष उन पाखंडियों की दुकानों से आया है जो पितृदोष के नाम पर आपसे लाखों हजारों रुपए ठग लिया करते हैं। अब ऐसे में जो व्यक्ति सक्षम है, उन्होंने यदि पच्चीस पचास हजार रुपए खर्च भी कर दिए और उनको कोई असर देखने को नहीं भी मिला तो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, किंतु एक मध्यम वर्गीय व्यक्ति जो अपने परिवार को कैसे पाल रहा है वो वही जानता है, और वो व्यक्ति अपनी कुंडली लेकर या अपने परिवार के किसी सदस्य की कुंडली लेकर किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाता है और उसे यह बताया जाता है कि आपके पुत्र की कुंडली के अंदर पितृदोष बना हुआ है और जब तक इस पितृदोष की शांति नहीं कराएंगे तब तक आपके पुत्र को किसी भी प्रकार से जीवन में सफलता नहीं मिलेगी। अब फिर चाहे उस पुत्र की कुंडली में ही कुछ ऐसे ग्रह योग बने हो जिसकी वजह से उसको स्ट्रगल देखने को मिल रहा हो, किंतु पिता के मन में तो ये बात बैठ चुकी है कि मेरे पुत्र की कुंडली के अंदर पितृदोष बना हुआ है और जब तक मैं इसकी शांति नहीं कराऊंगा तब तक उसको जीवन में सफलता नहीं मिलेगी। अब ऐसी स्थिति में मैं आपसे एक ही प्रश्न पूछना चाहूंगा कि यदि वो पिता पच्चीस हजार रुपए खर्चने के लिए सक्षम नहीं है तो उस पिता के मन में सदैव एक ही बात रह जाएगी कि काश मेरे पास पच्चीस हजार रुपए होते तो मैं अपने पुत्र के लिए पितृ शांति करा देता और इसे जीवन में सफलता मिल जाती। और यदि उस पिता ने इधर उधर से पच्चीस हजार रुपए की व्यवस्था कर कर पितृ शांति अपने पुत्र के लिए करा भी ली, तो मित्रों, मैं आपको बताना चाहूंगा, आपके पितृ तो शांत नहीं होंगे, किंतु हाँ, इस बात में किसी प्रकार का संकोच नहीं है कि उन पंडित जी के पितृ अवश्य शांत हो जाएंगे, क्योंकि उनके हाथ में पच्चीस हजार रुपए आपके जा चुके हैं। तो मैं आप सभी से यही निवेदन करना चाहूंगा कि इन भ्रमों से हमें बाहर निकलना चाहिए। जिन पूर्वजों ने सदैव हमें फलने फूलने का आशीर्वाद दिया और आज इन ज्योतिषाचार्यों की गणना के अनुसार वो आपको शाप दे रहे हैं। मित्रों, साथ ही मैं यहाँ आपको एक बात से अवश्य अवगत कराना चाहूंगा कि सृष्टि के ऊपर जो तैंतीस कोटि के देवी देवता हैं वो संपूर्ण विश्व के लिए मान्य है, किंतु आपके घर के देवी देवता आपके पितृदेव होते हैं। उनका यदि आप आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, उनके निमित्त यथा उपलब्ध यथा सामग्री द्वारा दान पुण्य करते हैं, गरीबों को भोजन कराते हैं, प्रातः उठते ही उनको प्रणाम करते हैं, तो आप देखिएगा आपके घर में दिन दुगनी रात चौगनी उन्नति प्राप्त होती है। इन भ्रमों से बाहर आइए और जो शास्त्र कहता है कि अपने पूर्वजों के निमित्त दान पुण्य कीजिए, उस पर विश्वास कीजिए, उस पर ध्यान दीजिए। आशा करता हूं मैं जो समझाने का प्रयास कर रहा था वो आप समझ गए होंगे। कल ऐसी ही एक और रोचक जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रगणों के साथ अधिक मात्रा में शेयर कीजिएगा। कल ऐसी ही एक और रोचक जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा।